कि जय हिंद बच्चों है अशा करता हूँ आप सभी अच्छे होंगे पाई पधियान देते होंगे और जो पहला वीडियो है आप लोग देखे भी होंगे अशा करते हैं तो उसमें क्या हम बनाए थे याद कीजिएगा थ्रॉसत हुमनों रिभाइज करते हैं उसमें बताया थ कि अंग किसे कहते हैं तो हम कोई उतना भारी नहीं कि बतायत है कि जीरो से लेकर नौतों को हम अंग कहते हैं और आंको कि कुल संख्या कितनी है प्रचलित भिधी तिनको आए अब आज हम लोग चलेंगे जो में अग को परकार्क होते हैं अंक कितने परकार्ग होते हैं तो हम लोग चलेंगे तो अंक के पर लिए से पोश्चे हम लो कि अंक कितने परकार्थ पुते हैं कि अंक कितने परकार्थ के होते हैं हाव मेनी काइण्स ओफ डिजिट है हाव मेनी काइण्स ओफ डिजिट है कितने परकार्थ होते हैं है अंक कुछ होते हैं कि दूपर नुथ होते हैं देर आर टू टाइप्स देर आर टू टाइप्स ऑफ दिजिटे अंग कितने पहते हैं हाव मैंनी काइंड्स ओप दिजिटे अंग कि देर आर टू काइंड्स ओप दिजिटे तो अंग दो पर खोते हैं पहला अंग क्या होगा पहला अंग सार्थक अंग सार्थक अंग इसको अंग रिजम क्या करते हैं सिगनी ठीकें डिजिट दूसरा होता है ना दूसरा होता है और सार्थक और सार्थक अंग इसको अंग रिजम नोन नोन सिगनी रिजिट ये नोन सिगनी कें डिजिट ये रिजिट Dodge सार्थकंग और सार्थकंग सिगनिफिकेंट डिजिट और नौन सिगनिफिकेंट डिजिट तापड़न जबनके अंक को परकार को होला अंक को परकार को होला तो अंक दूपरकार को होला कौन-कौन सार्थकंग और सार्थकंग अंगलेजिव का खेलेज़ा सिगनिफिकेंट ड कि आज़ते हैं कितने परगहोते हैं तो अंक कितने परगह होते हैं कि एक गते क्वते हैं सब्सक्राइब डिजीट नॉन सिग्निफिकट जीडिट अब आगे चलता निहाँ अब आए जाओ हमनी के सार्थक अंक के कळा के कहल जाला तो अंक पढ़ें जदूप्रके अब आए अगला कोश्म जल जाओ अगला कोश्म जल जाओ शार्थक अंक सार्थक अंक किसे कहते हैं किसे कहते हैं किसे कहते हैं कि वाट इस कॉल्ड सिग्निफिकेंड डिजीट है का कहांगे स्कूल जी महलो वाट इस कॉल्ड सिग्निफिकेंड डिजीट है तो आंसर का लिखेंगे एक से लेकर हरा चाहिए से लिखेंगे एक दो तीन चार पांट चो चार आठ नो को हम सार्थक अंक कहते हैं कि नोट करते रहेगा कि इसमें धिला परनालसी पर नहीं नोट करते रहेगा और तो फिर ढटा करता पड़ेगा उतना पैसा आम लोगों के बाता प्रस नहीं है इसलिए एक बार जो देखेंगे से नोट करते तो लें ताकि फिर हमको फिर दोबार आसको रखने का वाने टूट फूर फाइब सीक सेबन एट नाइन टेन को होगा गता है सार्थक अंग है अब ना गोल और शार्थक भोली को जा अगला कोश्चन कोश्चन वगले करें देखेंगे लोग और सार्थक और सार्थक अंग कीसे कहते हैं तो जीरू को हम रुखली है सुनने को जीरू को और सार्थक अंग कहते हैं हम मैटेरियल जो गाल करेंगे आप लोग सिर्फ पढ़त रहेगा इसमें कविमत कीजिएगा ना मने खाना ना बना करेंगे आप खली खाईए एदम भर पेटा खाईए एदम छूट के लिए आप लोग नहीं सार्थक अंग केकरा क्या कहले ला सार्थक अंग केकरा कहले ला वाट इज कॉल्ड सिग्निट्रिकें दीजिए एक दू तीन चार पांच छो साथ आठ नव को हमने के कहले ला सार्थक अंग कहले ला एक से लेकर लेकर कहले ला और फ्रस चुटू गया जीरो के खली जीरो के कहले ला और शार्थक अंग हना नौन सिग्निफिकेंट्ट दीजिट्रिकें कि ना थे समाझ मायद किना सबक्य के बढ़िया से आज हमानी कप्णि जा कि कि अंग को पर कर खोला थे अंग दो पर घरके सार्थक अंग और शार्थक अंग शार्थक को चले ला और शार्थक अंक्र में निख़तने बाद एक दू तू तू कर पांच मने नौ तक करता है जिरो खेले उनके और शार्थक करने खोले लोग आपरतर हो ठीक बार जाहिन जाय प्राद